क्या आप अशान्तिया मानसिक तनाव से ग्रस्त है? क्या आपका वेपार घाटे में जा रहा है? क्या करजार और बीमारी पीछा नहीं छोड़ती? क्या आप दामपत्य जीवन को लेकर परेशान है? क्यों नहीं आती घर में सुख सम्रदी? क्या आप अपने बच्चों की पढ़ाई और करियर को लेकर चिन्तित है? क्या आप जानते हैं? इन सब बातों का कारण वास्तु दोश हो सकता है और इसके निवारण के लिए आप मिल सकते हैं वास्तु विशशग्य नरेश सिंगल जी से जो की अपने इस प्रतिभा के लिए देश में ही नहीं वरन विदेशों में भी जाने जाते हैं सिंगापूर, मलेशिया, थाइलेंड, दुबई जैसे शहरों में ये किसी परिचे के महताज नहीं है सुप्रसिद वास्तु विशशग्य नरेश सिंगल जी से देश की राजनितिक, समाजिक वा कॉर्पेट जगत की कई बड़ी हस्तिया सेवाएं ले रही है नमस्कार, ये है कारिक्रम सुख समरिथी और इस कारिक्रम में आप सभी का एक बार फिर बहुत-बहुत स्वागत है तो आई ये समय नागवाते हुए स्वागत करते हैं नरेश सिंगल जी का नरेश जी आपको बहुत-बहुत स्वागत है नमस्कार नरेश जी जैसे कि आप जानते हैं कि इन दिनों हम बात कर रहे हैं कमर्शल सेक्टर की यानि कि बिजनेस से रिलेटेड जो लोगों की समस्या होती हैं उनके बारे में तो आज भी हमारे पास कुछ ऐसे इमेल्स हैं कुछ ऐसे पत्र हैं जो अपने बिजनेस से समंदित समस्याओं का समाधान आप से चाहते हैं जैसे रविंदर पांडे जी बिहार से हैं, इन्होंने हमें पत्र लिखा है, इन्होंने लिखा है कि मैंने एक सिनेमा हॉल बनवाया है, नई से नई मूवी चलवाता हूँ, फिर भी मुझे प्रॉफिट नहीं होता, इसकी क्या वज़े हो सकती है? सबसे पहली बात है जब भी आपको इतना पैसा आप लगाते हैं, इतना सब कुछ करते हैं, तो मैं हम बार बार जहीं बोलता हूँ, कि हमें किसी प्रफेशनल कंसल्टन्ट को यानि वास्तु वाले को अवश्य ही बुलाना चाहिए, चलिए, किसी भी करन से आपने नहीं बुल देने के लिए, आपने इसको जो जो नोर्स इस्ट क का जो पोरिशन है, एकडम हाय कर दिया, जिससे की नोर्स इस्ट के साथ साथ ऐस्ट का पोरिशन भी एकडम जदा हाय हो मैं इसका नाम ही नहीं है, جई आपका जो है सिनेमा है उसका नाम ही नहीं है नाम ही नहीं नहीं है तब वहां पर सिनेमा चलेगा कैसे दूसरी बात इसके अंदर जी आ रही है कि सिनेमा के अंदर कि आपको जो आप जो डिस्प्ले जो की विंडो है जहां पर आप यह बोर्ड बगड़ा लगा रहे हैं यह भी आपकी जो ह आपको यह लगाने चाहिए नौर्थ वेस्ट में नौर्थ वेस्ट यानि किस ची का शेतर हुआ वायू का यह उसमा मुमेंट होने चाहिए तीसरी चीज में इंडिगेट किया है कैश कांटर यहां से बुकिंग होती है वहीं आपकर कैश कांटर वाविए वगोंग भी जो है ना आपने ऑसी जगह बना दी जहां पर आदमी वह जल्द से तिक ही ने सकता है दोने तिन चीज गलता है इसके लिए मैं यह कितने बुए जो आपके सिस्टम है इसके लिए तीवी के मादरें से नले करके व्यक्तिकर आ लेने में चाहिए एक छोटे मुड़ी बात निया आपको इस तरह की समस्या भी हो सकती है जिसकी वजह से आपका सिनिमा हौल नहीं चल पा रहा है तो नरेश जी ने आपको बता ही दिया है कि आपको एक वास्तो एक्सपर्ट की बहुत जरूत है चेंजिस की जरूत है तभी आ मेरे होटल के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम बनी रहती है कभी को लेकर कभी वेटर्स को लेकर किसी भी स्टाफ को लेकर चाहिए वो मैनेजर लेवल तक का ही क्यों ना हो इन्होंने लिखा है कि किर्पया मुझे को विपाय बताएं जिससे ही सारी समस्या है मेरी ठीक हो जा अंती से बिजनेस कर सके प्रॉफिट कमा सके साथ ही नौने नक्षा भी वेजा है वेज़े संगानेजी आपने याज होटल हो चाहिए वो मौल हो चाहिए वो सिनेमा घर हो दुबारा से आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी इस कमर्सिर सेक्टर मां मूब हो रहे हैं उनने वास्तुकिए की बिना नहीं चलना चाहिए कारण क्या होता है कि ज़ब वागय अच्छी होती है उस प्रआगि स्थी होने के कारण यह इस्तिकि कि बिलिंटे कर वेमान पमएंफ हैं लेकिन ँसे कंट्टुन नहीं पाते. उसको कंट्टुनु का मतलब उससे बेनफिठ नहीं छोच LA उनसे नने कर का पती जब भात ऋसको फाइदा नहीं गहां जिश्फ पर फाइदा नहीं बॉणिज्ट की बोलिंग का मतलब यह है कि जो स्टाफ है, जूनियर स्टाफ जो है, उसके लिए प्रोल्म है, जूनियर मतलब हम से वेटर को लिए सकते सब, अ दूसरा जो है इनके बाद इने साउथ वेश्ट के इनदर उन्हें जेनजैट रख दिया अपना, जिसके वजा स इनको प्रोड़म आरही है यहां पर इनको जोब सीनर स्टाफ और स्टाफ बोलते हैं या मालिक के सथे तो इन दोनों के प्रोलॉम यहां पर इनको बोट देखना पड़ेगा कि इसको किस दंग चाट आई यदि किसी करना थे नहीं हटा पारे तो फूरे यहां से लेके वहां कि इनको पिरामिड इस्टॉल करने पोटेंगे जिए मुटा-मोड़ी यह समझे लिजिए कि एठारा फुट के बाद एक पिरामिड उनको लगाना पड़ेगा तोड़ा सवेहना होता है और लगबग में कंदाजा करता हूं कि इनको लगबग 72 पिरामिड इनके लगबग तब यह कुछ दोष्ट कम ओपाएगा अगर यह नहीं करते हैं तो प्रोडमों हमेशा ही बने रहेंगी दो इसमें जो बात है आपने जो कुच्चन लिए एपने होटल के लिए यह थे लिए जित्वेकर में चीज़ जनरल सभी के लिए काम आजाएंगी एक तो बोरिंग एक जनरेटर सेट और है डिपार्टमेंट कह लीजिए या मालिक कह लीजिए उसका पांसा चीज़ें ऐसी हैं कि जिनका पुला ध्यान नखना चाहिए कैश कहा हुगा वह जनरेटर ये लेक्ट्रिक स्प्लाइब कहा वह नौं फिस्ट ये इस्ट ये नौं लख लीजिया सबसे बैस्ट स्कंदा और शेन नोंफ की सथाराथ ये इस्ट की उषके बास इस इस इतिके से इनका जट्रेटर की जनरेटर हरे जगए लगए लगए हरब में लगए तो उसके लिये इनको को वह जन भी होता है और आपके भी साउथ वेस्ट में नहीं करें जहाएं वहां पर तो बार आपका जो जो जेनरेटर जो है ट्रिप कर जाएगा वही टाइम पर काम ही नहीं करेंगा वह खास कर चाहिए जहां पर एक तरह सर्जरी ओर हो जो पर उपरेशन हो रहा होता है तो उधर से पता लगे कि अल सब्सक्राइब हो जाता है मेरे खाल से आपको भी सारी बाते सुनकर लग रहा होगा कि वास्तु एक्सपर्ट से कंसर्ट ना करके बिल्डिंग बनमाना बहुत ही खराब हो सकता है अच्छा यह है कि पहले से ध्यान रखा जाए और प्रेकॉशन्स रखे जाए कि आपको किसी तरह का कोई नुकसान ना हो नरेश जी आज भी बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर आज भी आपने बहुत अधेर सारी बाते हमाई दर्शकों को बताईं समस्याओं का समधान किया और वास्तु वरक्शॉप या प्रोग्राम कराना चाहते हैं तो आप संपर कर सकते हैं इस नंबर्स पर 9717171010 यानि कि 9717171010 या फिर 9810290286 और हमारा वेबसाइट एड्रेस भी आपनोट कर सकते हैं जो है www.vastunarishsingle.com ऑट था जो है समसिने कारना चाहते हैं एडिया